डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग रीड करेंगे बेटा प्रोज के सेकंड चैप्टर। चैप्टर का नाम है we are not afraid to die if we can all be together. Clear है? पहले तो ये नाम है लेसन का, इस लेसन के नाम के मतलब ही जान लेते हैं कि इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब बेटा ये है कि वी आर नॉट अफ्रेड माने होता है डरना, टू डाई माने होता है मरना, यानी कि हम मरने से नहीं डरते हैं, हमें मरने से डर नहीं लगता है। इफ़ यदि we can all be, be माने होता है होना, ऑल माने होता है सभी लोग, टुगेदर माने साथ। यदि हम सभी लोग एक साथ रहते हैं तो हमें मरने से डर नहीं लगता है। क्लियर है? ये एक डायलॉग है बेटा, ये किसी के द्वारा कहा गया है। इस चैप्टर को राइट किया है Gordon Cook and Alan East ने। किसने राइट किया बेटा? Gordon Cook and Alan, Alan East ने इस लेसन को राइट किया। तो जो ये राइटर हैं ये दोनों ही, गॉर्डन कुक जो सेल्फ नरेटर भी हैं, ठीक है, तो इन दोनों ने ही मिलकर ये चैप्टर को क्या किया है बेटा, राइट किया है। तो हमें ऑथर, यही ऑथर्स हैं, तो ऑथर्स के बारे में हमें जानना बहुत ज़रूरी है। हालांकि पूछा नहीं जाता है, लेकिन अब उन्होंने ही इस चैप्टर को राइट किया है तो कंपलसरी हमें थोड़ा उनके बारे में पता तो होना ही चाहिए। क्लियर है? तो आते हैं अबाउट द ऑथर्स के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं हम लोग, ठीक है। हम्म, लिखा हुआ है कि Gordon Cook born on October 3, 1927। Gordon Cook जो हैं इनका जन्म 3 अक्टूबर 1927 में हुआ था। वाज एन अमेरिकन एजुकेटर, जो अमेरिकन एजुकेटर भी थे, अध्यापक यानी शिक्षक थे। He was a print maker, print maker थे, पेंटर थे एंड स्कल्प्टर, स्कल्प्टर माना होता है मूर्तिकार, जो पेंटर यानी चित्रकार थे, स्कल्प्टर यानी कि मूर्तिकार भी थे। बिटवीन 1945 एंड 1950, यानी 1945 से 1950 के बीच ही वाज एनरोल्ड, ठीक है, in studies at Illinois Wesleyan University, यानी कि इलिनॉइज वेल्सन यूनिवर्सिटी में उन्हें नामांकित भी किया गया, ठीक है, 1945 से 1950 के बीच। आगे लिखा where he earned his B F A, जहां पर उन्होंने बी एफ ए को अर्न माने वैसे होता है कमाना, लेकिन यहाँ पे सीखा, जहां पे उन्होंने बी एफ ए का पहले तो फुल फॉर्म जान लो, बैचलर ऑफ फाइन आर्ट, जहां पे उन्होंने अपने बैचलर ऑफ फाइन आर्ट की डिग्री को या शिक्षा को प्राप्त किया। क्लियर है यहाँ तक? आगे लिखा है कि कुक स्टडीड, कुक स्टडी मतलब Gordon Cook studied intaglio print making, यानी कि गॉर्डन कुक ने इंटैग्लियो प्रिंट मेकिंग भी, इंटैग्लियो सॉरी इंटैग्लियो प्रिंट मेकिंग का भी अध्ययन किया। विद किसके साथ? विद वेरा बर्डिच के साथ, विद वेरा बर्डिच के साथ। इन 1949 में उन्होंने वेरा बर्डिच के साथ इंटैग्लियो प्रिंट मेकिंग का भी अध्ययन किया। And attend S W Hatter's lecture, और उन्होंने एस डब्ल्यू हेटर्स यानी कि ये एक वहाँ के अध्यापक हैं, अब कौन से स्कूल के अध्यापक बताया गया है, और S W Hatter's lecture at the school of the art institute of Chicago, Chicago के कला संस्थान के स्कूल के जो एस डब्ल्यू हेटर्स थे उनके लेक्चर को भी इन्होंने क्या किया बेटा, अटेंड किया। क्लियर है यहाँ तक? आगे लिखा हुआ है कि he relocated to Iowa, he relocated to Iowa City in 1950 for graduate studies in printmaking. He relocated, मतलब वो चले गए एक स्थान से दूसरे स्थान जाना, वही रिलोकेटेड टू आयोवा चले गए, आयोवा सिटी इन 1950, यानी 1950 में वो आयोवा सिटी चले गए फॉर ग्रेजुएट, ग्रेजुएट माना था स्नातक, स्नातक, स्नातक के लिए इन प्रिंट मेकिंग, यानी प्रिंट मेकिंग में, प्रिंट मेकिंग में स्नातक, प्रिंट मेकिंग में ग्रेजुएशन की डिग्री को प्राप्त करने के लिए वो कहाँ पे चले गए, आयोवा सिटी चले गए। Gordon Cook died on August fifth 1985। Gordon Cook का जो डेथ हुई थी, जो गॉर्डन की मृत्यु हुई थी, वो 5 अगस्त 1985 में हुई थी। क्लियर है? यानी गॉर्डन कुक के बारे में हम लोगों ने अब क्या कर लिया बेटा, जान लिया है। अब एलन ईस्ट भी इसके क्या है, ऑथर है, तो एलन ईस्ट के बारे में भी जानेंगे। Alan East was born on November 18 1923 in East Derry, New Hampshire. Alan East का जन्म 18 नवंबर 1923 में ईस्ट डेरी के न्यू हैम्पशायर के ईस्ट डेरी में हुआ था। क्लियर है? आगे लिखा कि he was a co-founder of Multi Academy Trust Central Academies Trust which had its aim improving standards in secondary education. He was a co-founder, वो सह संस्थापक भी थे of multi academy trust, multi academy trust के संस्थापक थे, सेंट्रल अकेडमीज ट्रस्ट के संस्थापक थे, which had, which had its aim improving, जिसका एक उद्देश्य था। ये जो दोनों ट्रस्ट हैं, जो दो ट्रस्ट चलाए गए थे, मल्टी एकेडमी ट्रस्ट और सेंट्रल एकेडमी जो ट्रस्ट हैं, इनका एक ही उद्देश्य था। क्या था उद्देश्य? Improving standards in secondary education, यानी कि माध्यमिक शिक्षा में सुधार करना, माध्यमिक शिक्षा के स्टैंडर्ड्स, मानकों में सुधार करना इनका उद्देश्य था। ये जो दोनों ट्रस्ट चलाए गए थे, इनका उद्देश्य क्या था? केवल माध्यमिक शिक्षा के मानकों में या माध्यमिक शिक्षा में सुधार करना, जिसके वो क्या थे, को फाउंडर थे। ठीक है, अबाउट द लेसन के बारे में देखेंगे, इसमें बताया क्या गया है। ठीक है, This lesson recounts the story of businessman, his wife and two little children. ये जो this lesson है, ये जो पार्ट है, रिकाउंट्स बताता है the story of a businessman, एक बिजनेसमैन व्यापारी की स्टोरी, ये जो स्टोरी है बिज-, एक बिजनेसमैन की है, ये जो स्टोरी है एक बिजनेसमैन और his wife, उसकी पत्नी एंड टू लिटिल चिल्ड्रन और दो छोटे बच्चों के बारे में बताती है। ठीक है, फॉर सिक्सटीन ईयर्स यानी कि सोलह साल तक द मैन प्रिपेयर्ड हिमसेल्फ, यानी कि जो, यानी कि पहले तो समझ लो ये जो स्टोरी है, जो कहानी है वो एक सैंतीस साल thirty seven years old businessman की है। Thirty seven, thirty seven years old businessman की है, जिसकी एक वाइफ है, उस वाइफ का नाम है मैरी। वाइफ का नाम क्या है बेटा? मैरी। और उसके दो चिल्ड यानी बच्चे हैं, एक का नाम है जोनाथन और एक का नाम है सुजैन। ठीक है, जो जोनाथन है वो बच्ची है वो सेवन ईयर्स की है और जो सुजैन है वो सिक्स ईयर्स का है। ठीक है, तो यही बता, जोनाथन और सुजैन उसके क्या हैं, दो बच्चे हैं। तो जो ये थर्टी सेवन ईयर्स ओल्ड जो बिजनेसमैन है और उसकी वाइफ है मैरी, इन दोनों ने एक ड्रीम देखा था, स्वप्न देखा था। वो स्वप्न क्या था? वॉयज का स्वप्न देखा था, यानी समुद्री यात्रा करने का एक स्वप्न देखा था। यानी thirty seven years old businessman और उसकी wife and his wife Mary, इन दोनों ने मिलकर के क्या देखा था, एक समुद्री यात्रा करने का एक सपना था इन लोगों का कि वो एक कैप्टन थे James Cook, James Cook captain थे जो 200 साल पहले उन्होंने समुद्री यात्रा की थी। तो उसी समुद्री यात्रा को डुप्लीकेट करने के लिए, दोहराने के लिए, दोहराने का उन्होंने क्या करा था, सपना देखा था। ठीक है, तो यानी कि ले thirty seven years old businessman और उसकी वाइफ मैरी और उनके दोनों बच्चे अपनी वॉयज समुद्री यात्रा को स्टार्ट करते हैं, आरंभ करते हैं। कहाँ से? इंग्लैंड के प्लाईमाउथ से आरंभ करते हैं। और उस यात्रा को आरंभ करने के लिए, शुरू करने के लिए उनके पास एक नाव है जो twenty three, twenty three metre long और थर्टी टन वुडन लकड़ी की बनी हुई है, सुंदर बनी हुई है, जो प्रोफेशनल व्यवसायियों के द्वारा बनाई गई थी। क्लियर है? तो यही बताया गया है। ठीक है, तो अबाउट द लेसन तो हम लोगों ने ऐसे ही देख लिया है। तो स्टार्ट करते हैं लेसन को, अब पूरी समरी स्टार्टिंग से हम लोग लेसन के माध्यम से रीड करेंगे। क्लियर है? तो लिखा हुआ है in July, in July 1976 my wife Mary, son Jonathan six, ये सिक्स का मतलब है उसकी एज को शो अप कर रहा है यहाँ पे, daughter Suzanne seven and I set sail from Plymouth England. अब यहाँ पे जो thirty seven years old businessman है, यानी लेखक कह रहे हैं यहाँ पे कि इन जुलाई 1976 यानी 1976 में माई वाइफ मैरी, मेरी पत्नी मैरी और मेरा सन पुत्र जोनाथन छः साल का जो था, बेटी सुजैन जो सात साल की थी, एंड I यानी कि मैं, यानी कि thirty seven years old businessman यानी कि मैं सेल्फ, सेट सेल माने होता है समुद्री यात्रा आरंभ की, सेट सेल माने क्या होता है समुद्री यात्रा आरंभ की, फ्रॉम प्लाईमाउथ, इंग्लैंड के प्लाईमाउथ से मैंने समुद्री यात्रा को क्या किया, आरंभ किया।
किस लिए आरंभ किया ये आगे बता दिया गया है कि टू डुप्लीकेट, टू डुप्लीकेट माने होता है दोहराने के लिए, द राउंड द वर्ल्ड माने होता है संसार के, वॉयज माने होता है समुद्री यात्रा को, मेड माने जो किया गया था 200 ईयर्स माने होता है 200 साल अर्लियर माने पहले बाय कैप्टन जेम्स कुक, यानी 200 साल पहले कैप्टन जेम्स कुक के द्वारा, कैप्टन जेम्स कुक के द्वारा किए संसार की किए गए समुद्री यात्रा को 200 साल पहले कैप्टन जेम्स कुक थे, उन्होंने समुद्री यात्रा से पूरे संसार की यात्रा समुद्र के माध्यम से पूरे संसार की यात्रा की थी। उसी यात्रा को, उसी वॉयज को डुप्लीकेट करने के लिए इन्होंने 1976, इन जुलाई 1976 में इंग्लैंड के प्लाईमाउथ से अपनी wife Mary, son Jonathan, daughter Suzanne और स्वयं खुद ही इन्होंने अपनी जल यात्रा को क्या कर दिया, आरंभ कर दिया। क्लियर है यहाँ तक? आगे लिखा हुआ है, बोल रहे हैं कि फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम, लंबे समय से मैरी एंड आई, मैरी यानी कि उनकी वाइफ एंड आई मतलब कि मैं यानी कि a thirty seven year old businessman यानी कि सैंतीस साल का बिजनेसमैन। यहाँ पे ये कह रहे हैं कि मैरी और मैं यानी कि बिजनेसमैन यानी कि मैं और मेरी wife had dream of sailing, मैं और मेरी वाइफ मैरी ने एक स्वप्न देखा था, स्वप्न था किस चीज़ का, सेलिंग, समुद्री यात्रा करने का। इन द वेक ऑफ माने होता है अनुसरण करके, द फेमस एक्सप्लोरर माने होता है प्रसिद्ध खोज, एक्सप्लोरर माने होता है खोजकर्ता, यानी कि प्रसिद्ध खोजकर्ता का अनुसरण करके, यानी कौन प्रसिद्ध खोजकर्ता था, यानी कि जे, कैप्टन जेम्स कुक, यानी जो फेमस एक्सप्लोरर थे, ठीक है, इनका अनुसरण करके वो एक समुद्र, उन्होंने, उन दोनों ने यानी कि हस्बैंड वाइफ दोनों ने एक समुद्री यात्रा करने का सपना देखा था, यानी कि सपना था। और यहाँ पे ये लेखक कह रहे हैं कि एंड फॉर, ऑथर ये बोल रहे हैं कि and for the past sixteen years, यानी कि पिछले सोलह साल से वी हैड स्पेंट, सोलह सालों से we had spent all our leisure, we माने हमने, हैड स्पेंट माने होता है खर्च किया है, ऑल our लेजर अपना पूरा रिक्त टाइम माने समय। यहाँ पे ये, यहाँ पे ऑथर ये कह रहे हैं, यानी कि thirty seven years old businessman ये बोल रहे हैं यहाँ पे कि मैंने अपना पूरा समय, जो पूरा रिक्त समय था सोलह, यानी मैंने पिछले सोलह सालों से अपना पूरा रिक्त समय, पूरा जो फुर्सत का जो समय था वो honing our seafaring skill in British waters. Honing माने होता है तेज करने में, स्पेंड किया किस चीज, यानी कि कह रहे हैं कि मैंने पिछले सो, मैंने कि पास्ट के यानी पिछला सोलह सालों से मैंने अपना पूरा समय स्पेंड किया किसमें, हो, होनिंग में। होनिंग माने होता है तेज करने में, आवर अपने सी फेयरिंग, सी फेयरिंग माने तो समुद्री यात्रा, के सी सी फेयरिंग माने समुद्री यात्रा, स्किल्स माने होता है कौशल। इन ब्रिटिश वाटर्स माने होता है, ब्रिटिश वाटर्स माने होता है ब्रिटेन के समुद्र में, यानी ब्रिटिश के समुद्र में मैंने अपने, मैंने अपने समुद्री यात्रा के कौशल को तेज करने में, समुद्री यात्रा के कौशल को तेज करने में पिछले 16 सालों से अपना पूरा रिक्त समय क्या किया हमने, उसी में स्पेंड किया है। क्लियर है यहाँ तक? और आगे लिखा हुआ है, ठीक है, फिर से देख लो उसको एक बार। In July 1976, my wife Mary, son, son Jonathan and six, six daughter Suzanne, seven and I, यानी कि यहाँ पे ये कह रहे हैं ऑथर कि यानी कि उन्नीस जु, सॉरी जुलाई 1976 में my wife Mary, son Jonathan, मेरी बेटी डॉट यानी मेरी बेटी सुजैन और मैंने स्वयं यानी मैं, मैंने एक सेट सेल मन होता है समुद्री यात्रा आरंभ की from Plymouth, Plymouth to England, यानी इंग्लैंड के प्लाईमाउथ से आरंभ की। क्यों आरंभ की ये भी बता रहे हैं। टू डुप्लीकेट माने होता है दोहराने के लिए, the round the world voyage यानी संसार की समुद्री यात्रा को दोहराने के लिए। वॉयज माने तो समुद्री यात्रा, द वर्ल्ड माने तो संसार के, पूरे संसार की समुद्री यात्रा को दोहराने के लिए जो 200 साल पहले कैप्टन जेम्स कुक के द्वारा की गई थी, उसी, उसी समुद्री यात्रा को डुप्लीकेट करने के लिए, दोहराने के लिए उन्होंने जुलाई 1976 में अपनी यात्रा को आरंभ किया। और आगे बोल रहे हैं फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम, लंबे समय से मैरी एंड आई, यानी मैरी यानी मेरी वाइफ और मैंने, मैं कौन यानी कि a thirty seven years old businessman, यानी कि मैंने और मेरी वाइफ मैरी ने had dream of sailing. Dream यानी कि एक सपना था या सपना देखा था, सेलिंग माने समुद्री यात्रा करने का एक सपना था, यानी दोनों हस्बैंड वाइफ का एक सपना क्या था, यानी कि समुद्री यात्रा करने का एक सपना था। In the wake of the famous explorer, in the wake माने होता अनुसरण करके, द फेमस माने होता है प्रसिद्ध, एक्सप्लोरर माने खोज करता, यानी प्रसिद्ध खोजकर्ता का अनुसरण करते हुए, अनुसरण किसका कर रहे हैं, कैप्टन जेम्स का अनुसरण करते हुए उन्होंने एक समुद्री यात्रा करने का सपना था उनका। ठीक है, आगे लिखा कि and for the past 16 years, और पिछले 16 सालों से वी हैड स्पेंट, हमने स्पेंड किया है, खर्च किया है, ऑल our leisure time, अपना पूरा, अपना आवर माने अपना लेजर माने रिक्त स्थान, रिक्त सॉरी टाइम माने समय, अपना पूरा रिक्त समय, पूरा खाली समय, पूरा फुर्सत का जो समय था वो किसमें व्यतीत किया है, होनिंग आवर सी फेयरिंग। होनिंग माने तेज करने में, आवर माने अपने, सी फेयरिंग माने तो समुद्री यात्रा, स्किल्स माने कौशल, समुद्री यात्रा के जो कौशल होते हैं, जो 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 चीज़ जाननी होती उन्हें, उन सभी को तेज करने में उन्होंने अपना पूरा समय व्यतीत किया है। इन ब्रिटिश वाटर, ब्रिटिश यानी ब्रिटेन के, ब्रिटिश के समुद्र में, ठीक है। और आगे लिखा हुआ है कि our boat Wave Walker, our boat Wave Walker a twenty three metre long thirty ton wooden hulled beauty. अब यहाँ पे ये बता रहे हैं कि आवर बोट, हमारी जो बोट है, बोट का नाम तो पहले यही समझ लो बेटा, बोट का नाम क्या है, वेव वॉकर। बोट का नाम है वेव वॉकर, जिसकी जो लेंथ है, लंबाई है 23 मीटर लॉन्ग है, और जो वेट है उसका 30 टन वुडन की लकड़ी की बनी हुई है, हल्ड पतवार, यानी जो नीचे का जो पतवार होता है जो जिसमें बैठते हैं वो लकड़ी के बनी हुई है, ब्यूटी सुंदर तरीके से बनाई गई है, सुंदर लकड़ी की बनी हुई है। आगे लिखा है कि हैड बीन प्रोफेशनली बिल्ड, जो प्रोफेशनली व्यवसायियों के द्वारा बिल्ड की गई है, बनाई गई है। And we had spent months fitting it out, and we had spent, हमने स्पेंड किया है, व्यतीत किए हैं, मंथ्स माने होता है कई महीने, महीनों व्यतीत किए हैं, फिटिंग इट माने होता है इसे फिट करने में, इसे बनाने में, and testing it in the roughest weather, और इसे रफेस्ट सबसे बेकार मौसम में टेस्ट करने में और इसे फिट करने में, जोड़ने में, बनाने में हमने महीनों व्यतीत किए हैं। वी कुड फाइंड, यहाँ पर ये वी कुड फाइंड, वी माने हम, कुड माने सकते थे, फाइंड माने पा सकते थे, यानी जितना बेकार रफेस्ट से रफेस्ट मौसम वेदर पा सकते थे, यानी जितना खराब से खराब मौसम पा सकते थे, उतने खराब से खराब मौसम में हमने अपने नाव को, यानी जो उनका बोट थी उसको क्या किया है, हमने ट्राई किया है, टेस्ट किया है, ताकि मतलब कि अब हम भाई समुद्र में यात्रा करेंगे तो मतलब कि चाहे जितना खराब से खराब मौसम हो उस सभी को क्या कर लें, फेस कर लें, ठीक है नाव बोट उनकी। आगे लिखा है the first leg of our planned three year one lakh five thousand, ठीक है, five thousand kilometre journey passed pleasantly as we sailed down the west coast of Africa to Cape Town. The first leg मानता है पहला चरण ऑफ आवर प्लान, हमारी आयोजित, आवर माने हमारी, प्लान माने आयोजित, थ्री ईयर माने तीन साल की, हमारी तीन साल की एक लाख पाँच हजार किलोमीटर आयोजित जर्नी यात्रा का जो पहला चरण था, हमारी तीन वर्ष की, हमारी तीन वर्ष की एक लाख पाँच हजार किलोमीटर आयोजित, इतनी हमने तीन साल मतलब आयोजित किया था कि तीन साल में हम इतनी यात्रा करेंगे, तो हमारी तीन साल में या तीन वर्ष में एक लाख पाँच हजार किलोमीटर आयोजित यात्रा का पहला चरण पास्ट बीत गया। प्लीजेंटली माने होता है सुखद रूप से या खुशी खुशी बीत गया, कोई परेशानी नहीं हुई। यहाँ पे कौन कह रहे हैं? ऑथर बता रहे हैं, यानी thirty seven years old businessman कह रहे हैं यहाँ पे। As we sail down the west coast of Africa to Cape Town, as माने चूंकि वी सेल डाउन, हम यात्रा, हमने यात्रा किया या हम यात्रा कर चुके थे, the west coast of Africa, Africa के पश्चिमी तट से, अफ्रीका के पश्चिमी तट से केप टाउन तक हम यात्रा, हमने यात्रा कर लिया। चूंकि हमने अफ्रीका के पश्चिमी तट से केप टाउन तक यात्रा कर लिया था और वहीं त-, यहीं तक हमें पहले यात्रा करना था, तो वो जो पहला चरण था उनका खुशी खुशी क्या हो गया था, बीत गया था। आगे लिखा कि देयर, ठीक है, तो there before heading east we, there माने वहाँ पर, यानी कि अफ्रीका के sorry west coast of, west coast of Africa to Cape Town, Cape Town जब पहुँचे वो अफ्रीका के पश्चिमी कोस्ट, यहाँ तट है, कोस्ट का मतलब तट होता है, ठीक है, अफ्रीका के पश्चिमी तट से केप टाउन तक उनका जो यात्रा था वो एक लाख पाँच हज़ार किलोमीटर डिस्टेंस थी। ये उनका हंसी खुशी क्या हो गया, बीत गया, ठीक है। अब जब वो केप टाउन पहुंचे तो वहाँ पर देयर माने वहाँ पर, बिफोर माने पहले, हेडिंग माने आगे बढ़ने पर, ईस्ट माने पूर्व, वहाँ पर उन्होंने ईस्ट की ओर बढ़ने से पहले, वहाँ पर ईस्ट की ओर यानी पूर्व की ओर आगे बढ़ने से पहले वी, वी माने हमने। क्लियर है यहाँ तक? अब चलते हैं आगे, ठीक है, ठीक है। वी टुक, वहां पे वी बताया था ना, हाँ, वी माने हमने, टुक माने लिया, ऑन टू क्रूमैन, क्रूमैन यानी कि हेल्पर कहें चाहे तो आप नाविक कहें। We took on two crewman, वहां पे हमने दो क्रूमैन लिए यानी दो हेल्पर लिए यानी कि दो नाविक लिए, ठीक है। और आगे लिखा हुआ है कि आ-, उनका क्रूमैन जो है वो, उनका क्रूमैन का नाम क्या है, एक है अमेरिकन यानी अमेरिका का है लैरी विजिल, ठीक है, एक का नाम अमेरिका का है जो, जिसका नाम क्या है बेटा, लैरी विजिल, एंड सेकंड जो है वो स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड का है, इसका नाम है हर्ब सेगलर। क्या नाम बेटा, हर्ब सेगलर, ठीक है। उन्होंने दो क्रूमैन लिया जिसका नाम है, पहले का नाम है लैरी विजल, जो दूसरा है उसका नाम क्या है बेटा, हर्ब सेगलर, ठीक है, जो एक स्विट्जर-, एक स्विट्जरलैंड का है, एक अमेरिकन है। क्लियर है? अब किस लिए लिया ये जरा ध्यान दें, आप लिखा है टू हेल्प माने सहायता करने में, अस माने हमारी, टेकल वन माने होता है सामना करने में, ऑफ द वर्ल्ड्स माने तो संसार के, रफेस्ट माने सबसे रफेस्ट माने सबसे भयानक, सबसे तूफानी, सीज माने होता है समुद्र, संसार के सबसे तूफानी समुद्र का सामना करने में, द साउथर्न इंडियन ओशियन, दक्षिणी हिंद महासागर, द साउथर्न इंडियन ओशियन, ठीक है, यानी दक्षिणी हिंद महासागर का सामना करने के लिए उन्होंने दो क्रूमैन लिए, जिनका एक था अमेरिका का जिसका नाम था लैरी विजिल और दूसरा था स्विट्जरलैंड का जिसका नाम था हार्म सेगलर। और किस लिए लिया उनको? टू हेल्प मान सामना कर, सामना करने की सहायता करने के लिए, टैकल वन माने यानी कि सॉरी टू हेल्प अस माने सहायता, हमारी सहायता के लिए, टैकल वन माने होता है सामना करने के लिए संसार, संसार के सबसे भयानक समुद्र का सामना करने के लिए, जिसका नाम क्या था? द साउथर्न इंडियन ओशियन, दक्षिणी हिंद महासागर। ठीक है, आगे चलते हैं। लिखा हुआ है कि our second day out of Cape Town, Cape Town के बाहर, यानी केप टाउन से जब वो निकल गए उसके दूसरे दिन, यानी केप टाउन से निकलने के दूसरे दिन we began to encounter strong gales. We began माने आरंभ हो गया, टू एनकाउंटर माने तो सामना होने लगा, strong gales, strong gales, strong माने मजबूत, गेल्स माने होता तूफानों से, यानी हमारा सामना मजबूत यानी भयंकर तूफानों से होना लगा। यानी जब वो केप टाउन से निकले, उसके केप टाउन से निकलने के दूसरे दिन बाद यहाँ पे ये कह रहे हैं, ऑथर बता रहे हैं कि हम जो उनकी वाइफ थी, जो उनके चिल्ड्रन थे वगैरह सभी लोग यात्रा कर रहे हैं एक साथ, और दो उनके क्रूमैन थे यानी हेल्पर थे, कह रहे हैं कि हम लोगों का सामना भयंकर तूफानों से हुआ। For the next few weeks, अगले कुछ वीक सप्ताह तक, दे ब्लू कंटिन्यूसली, वे जो, अ, तूफान थे कंटिन्यूसली ब्लू, कंटिन्यूसली लगातार चलते रहे। Gales did not worry me, gales माने तूफान, डिड नॉट वरी जो तूफान थे, जो हवाएँ थी, जो स्ट्रॉन्ग विंड्स थे, वो मुझे चिंतित नहीं करते थे। तूफानों ने मुझे चिंतित नहीं किया। But the size of the waves, but लेकिन the size of the waves, waves का जो साइज था, लहरों, वेव्स में लहरों के जो साइज था, जो पानी की जो लहर थी, लहरों का साइज वाज अलार्मिंग, भयानक था, भयावह था। जो लहरों का साइज था बहुत ही भयानक लग रहा था, वो उससे डर लग रहा था। गेल्स तूफानों से नहीं डर लग रहा था। यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं कि हमें तो डर लग रहा था किससे, जो वेव्स थे उनकी साइज से डर लग रहा था। Up to 50 metres as high as our main mast, up to 50 metres यानी 15 मीटर ऊंची थी।
अब उनकी हाइट के बारे में बता रहे कितनी मीटर ऊंची थी, 15 मीटर्स ऊंची थी, एज हाई एज उतनी ऊंची थी एज जितना कि आवर मेन मास्ट, जितना कि हमारा मेन मास्ट था। मेन मास्ट, मास्ट माना होता है मस्तूल बेटा, वो जो बोट है बोट के सबसे ऊपरी भाग को, सबसे ऊपरी भाग को मस्तूल कहते हैं, यानी कि मस्तूल यानी कि 15 मीटर ऊंची थी एज हाई एज जितने कि हमारे मेन मास्ट था, ठीक है। उनसे उन्हें क्या लग रहा था, डर लग रहा था। और आगे लिखा हुआ कि दिसंबर 25 फाउंडर्स, यानी कि 25 दिसंबर को फाउंड माने पाया, आसमान हमने अपने आप को 3500 kilometre east of Cape Town, यानी केप टाउन से पूर्व की ओर, पूर्व की ओर 3500 किलोमीटर दूर पर अपने आप को हमने पाया। कब? 25 दिसंबर को। और आगे लिखा है कि डिस्पाइट माने होता है के बावजूद, एट्रोसियस माने होता है बहुत भयानक या बहुत बुरा, वेदर माने होता है मौसम, बहुत बुरे मौसम होने के डिस्पाइट बावजूद भी we had a wonderful holiday, we had a wonderful holiday, हमने आश्चर्यजनक हॉलीडे माने होता है छुट्टी को कंप्लीट, कंप्लीट किया विद अ क्रिसमस ट्री, यानी कि क्रिसमस ट्री के साथ हमने वंडरफुल हॉलीडे को यानी कि आश्चर्यजनक हॉलीडे मनाया। आगे लिखा है कि New Year's Day saw no improvement in the weather. New Year's Day यानी न्यू ईयर के दिन भी, यानी जिस दिन न्यू ईयर था उस दिन भी सा माने देखा नो इम्प्रूवमेंट, यानी कोई परिवर्तन नहीं दिखाई दिया। इन द वेदर माने होता है मौसम, न्यू ईयर के दिन में भी मौसम में कोई परिवर्तन नहीं दिखाई दिया। बट वी रीजनड, बट लेकिन वी माने हमने रीजन माने तर्क दिया दैट कि it had to change soon, जल्द ही मतलब बदल जाएगा। यहाँ पे या यहाँ पे ऑथर क्या कह रहा है कि मतलब हमने ये कहा कि जल्द ही मतलब चेंज हो जाएगा, सुन जल्दी बदल जाएगा। And did, and it did change, और जैसा उन-, उन्होंने कहा था बदला भी, बदला, ऐसा नहीं मौसम बदला नहीं, मौसम बदला फॉर द वोर्स, लेकिन फॉर माने के लिए, द वॉर्स माने होता है बुरे के लिए, यानी बुरे के लिए मौसम बदला, यानी अच्छा नहीं हुआ और भी बुरा हो गया। तो बेटा ये जो स्टोरी हम लोग रीड कर रहे हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, जैसे टाइटैनिक वगैरह नहीं, टाइटैनिक वगैरह होते थे, टाइटैनिक जैसे मूवी देखे हुए तो, तो उन्हीं तरीके की ये स्टोरी है, तो बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। तो इसको स-, मतलब कि मौज तभी आएगी जब आप लीड लगा लो बेटा और बुक को सामने रख लो, आराम से हम पढ़ा रहे हैं, समझ में आपको आएगा, तब आपको मजा आएगी। आगे चलते हैं, आगे लिखा हुआ है at dawn on January the waves were gigantic. At dawn माने होता है सुबह, डॉन माने तो सूर्य उदय होता है भाई, सुबह के समय ऑन जनवरी 2, यानी 2 जनवरी की सुबह द वेव्स जो लहरें थी वर गाइगेंटिक, विशाल थी। जो लहरें थी कैसी थी बेटा, गाइगेंटिक थी, विशाल थी। We were sailing with only a small storm jib, we were sailing, हम समुद्री यात्रा कर रहे थे या हम यात्रा कर रहे थे with only a small storm jib. Jib माने होता है तिरपाल होता है, ठीक है।
हम केवल एक छोटे से तिकोने तिरपाल को लेकर यात्रा कर रहे थे। जिब जो बेटा समुद्री हवाओं से और लहरों से बचाता है, साइड में तिरपाल लगा रहता है, उसी को जिब कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं ऑथर हमें ये बता रहे हैं कि हम एक छोटे से तिकोने तिरपाल लेकर यात्रा कर रहे थे। And were still making eight knots, और एट और आठ समुद्री मील की गति से यात्रा कर रहे थे। जिस तरह से हम लोग अपने डिस्टेंस को किलोमीटर से डिनोट करते हैं, वैसे समुद्री यात्रा को यहाँ पे समुद्र समुद्री यात्रा को दिखाने के लिए इन्होंने यहाँ पे दिखाने के लिए क्या समुद्री यात्रा को एट नॉट से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। तो आठ समुद्री मील की यात्रा से यात्रा, आठ समुद्री मील की स्पीड से हम लोग क्या कर रहे थे, यात्रा कर रहे थे। As the ship rose to the top of each wave, we could see endless enormous seas rolling towards us. As the ship माने जैसे ही शिप जहाज, रोज माने उगना होता, लेकिन यहाँ पे है रोज माने पहुँचता था, टू द टॉप माने होता है चोटी पर, ऑफ ईच वेव माने होता है प्रत्येक लहर के। जब हमारा जो शिप है वो प्रति प्रत्येक लहर की चोटी पर, प्रत्येक लहर की ऊंचाई पर पहुंचता था, तो वी कुड सी हम देख सकते थे। एंडलेस माने होता अनंत, इनॉर्मस माने होता विशाल, सीज माने होता समुद्र को। हम अनंत विशाल समुद्र को रोलिंग टुवर्ड्स, रोलिंग माने होता आते हुए, टुवर्ड्स माने की की ओर, अस माने अपनी ओर। यानी हम जब हमारा जो जहाज था, जो शिप था, वो वेव के जब चोटी पर पहुंचता था तो हम अपने तो हम क्या देखते थे, अनंत विशाल समुद्र को अपनी ओर आते हुए देखते थे। And the screaming of the wind, and the screaming of the wind यानी हवा की स्क्रीमिंग, चीखने की आवाज़। इस हवा चीखती है ना, हवा जो चलती हुई चीखने, स्क्रीमिंग माने तो चीखने, चीखना। The screaming of the wind and the screaming of the wind, हवा की चीखने की आवाज़। And spray was painful, painful जो स्प्रे था, जो वहाँ पे जैसे देखा होगा, जैसे बीच वगैरह में जाओ या देखा होगा तो जो लहरें होती हैं, बेटा टीवी वगैरह में देखा होगा, लहरें होती बहुत ऊपर ऊपर जाती हैं ना, तो पानी फव्वारे के रूप में आता है, उसी को स्प्रे कह रहे हैं। और जो हवा के चीखने की आवाज़ थी और जो जो लहरों के जो फव्वारे थे, वाज पेनफुल टू ईयर्स, हमारे कानों के लिए दर्ददायी थे। यानी जो लहरों के जो फुव्वारे थे, जो लहरें थे उनके जो फुव्वारे थे, जो उनके पानी था और जो हवा की जो आवाज़ थी वो हमारे कानों को दर्द देती थी, यानी कि शांति नहीं देती थी, दर्द देती थी।
ठीक है, आगे ये लिखा हुआ है कि to slow the boat, boat down, boat को धीमा करने के लिए। आप यहाँ पे वही thirty seven years old businessman क्या कह रहे हैं कि to slow the boat down, boat को धीमा करने के लिए we drop the storm jib, हमने स्टॉर्म जिब जो तिकोना तिरपाल था उसको क्या कर दिया, ड्रॉप कर दिया, उतार के रख दिया। क्लियर है। एंड लैस्ट माने बाँध दिया, हैवी मूरिंग रूप। मूरिंग रूप पहले बेटा असल में मूरिंग रूप क्या होता है, तुमने देखा होगा जो नाव वगैरह होते हैं, शिप वगैरह में तुमने देखा होगा आगे बहुत भारी भारी, भारी हैवी तो बोला ना, भारी भारी रस्सियाँ लगी होती हैं शिप को बांधने के लिए। शिप को जैसे नहीं शिप आ जाता है तो वहाँ रुकेगा कैसे, अरे हवा पानी में तो धीरे धीरे बहता चला जाएगा, तो उसको बांधने के लिए आगे जो रस्सी होती है उसी को कहते हैं मूरिंग रोप। तो वही यहाँ पे बोले we drop the storm, जो हमने स्टॉर्म जिब को तिकोने तिरपाल को क्या कर दिया, उतार दिया। And lashed heavy mooring rope, और जो जहाज को शिप को जो बांधने वाली रस्सी थी इन आलू, उसमें एक लूप, लूप माने होता है फंदा, लैस्ट माने बांधा, फंदा बांधा, अक्रॉस the stern, stern जो है वो शिप के सबसे लास्ट भाग को, पिछले भाग को कहते हैं, उसके पीछे वहाँ पे डाल दिया, पानी में अंदर डाल दिया, यानी कि जब अंदर डाल दिया तो बेटा वो जो कील होती है वो गढ़ेगी जाके, तो उसकी स्पीड को, स्पीड को क्या कर देगी, धीमी कर देगी शिप की, ठीक है। देन मैंने तब आगे क्या बता रहे हैं, लूप यानी फंदा बांधकर हमने क्या कर दिया, पिछले भाग में डाल दिया। और आगे बोले कि देन माने तब, वी माने हमने डबल्ड लेस, डबल्ड माने लेस माने बांधा, डबल दिया यानी कि दो दो बार बांधा, एवरीथिंग माने प्रत्येक वस्तु को, कह रहे हैं तब हमने प्रत्येक वस्तु को दो दो बार बांधा, डबल लेस कर दिया। Went throughout our life raft drill, drill मानो था अभ्यास करना, और लाइफ रैफ्ट पहले तो समझ लो, तुमने देखा होगा जैसे बेटा बड़े बड़े जो जहाज वगैरह होता है, जैसे उनमें life raft, life raft sorry हम्म कहाँ थे, हाँ लाइफ रैफ्ट रखे होते हैं। वो लाइफ रैफ्ट क्या होते हैं, छोटे छोटे से जहाज रखे होते हैं जिनमें एयर भर के जब डूबने की कंडीशन आती है तो उनमें एयर भर के उन्हें नीचे उतार देते हैं और उनमें धीरे धीरे करके आदमियों को क्या कर देते हैं, बाहर पहुंचाते हैं, वही है, ठीक है। तो लाइफ लाइफ जो लाइफ रैफ्ट है उसका अभ्यास किया कि किस तरह से हमें उन, उनको चलाना है, किस तरह से उनको बचना है उनसे। और अटैच्ड लाइफ लाइंस, और लाइफ लाइंस को, लाइफ लाइंस को अटैच्ड कर लिया, यानी रस्सियों से अपने आप को सब लोग बाँध लिया ताकि इधर उधर चितिर बितिर ना हो पाए। डोंट माने होता पहनना, ऑयल स्किल्स माने होता है वाटर प्रूफ क्लॉथ्स, और वाटर प्रूफ कपड़े पहन लिए, एंड लाइफ जैकेट्स, और लाइफ जैकेट्स लाइफ जैकेट्स पहनी, लाइफ जैकेट्स और वाटर प्रूफ कपड़े पहन लिए, ठीक है। एंड वेटेड, और किया किया वेटेड, प्रतीक्षा की। और आगे लिखा हुआ है the first indication of impending disaster, the first indication माने होता पहला संकेत ऑफ इंपेंडिंग डिसास्टर, इंपेंडिंग माने होता अचानक आने वाला, डिसास्टर या अचानक आने वाला या समीप का, समीप का डिसास्टर माने होता है मुसीबत, जो समीप की जो मुसीबत थी, अचानक आने वाली जो मुसीबत थी, या ये कह सकते हैं भयंकर मुसीबत की का पहला संकेत। अचानक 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 जो बोले ज़्यादा से इम्पेंडिंग माने अचानक होगा, अचानक आने वाली डिसेस्टर मुसीबत ऑफ माने का, पहल, फर्स्ट माने पहला, इंडिकेशन माने होता संकेत, अचानक आने वाली मुसीबत का जो पहला संकेत, जो अचानक आने वाली उनके सामने मुसीबत थी उसका पहला संकेत उन्हें कब मिला? इंडिकेशन पहला संकेत केम माने आया at about six P M, उनके पास छः बजे शाम को पहला संकेत आया। और किसके साथ? With an ominous silence. Ominous माने होता अशुभ, मनहूस, साइलेंस माने शांति के साथ, यानी कि शांत मौसम था, शांति छाई हुई थी, यानी कि अशुभ शांति के साथ उन्हें पहला, मतलब कि मुसीबत का पहला संकेत उन्हें शाम छः बजे, वो भी अशुभ शांति के साथ मिला। आगे लिखा हुआ है कि the wind dropped, the wind dropped, हवा क्या हो गई? ड्रॉप्ड, रुक गई। And the sky immediately grew dark, जो स्काई था, आकाश था, वो ग्रू डार्क हो गया, काला पड़ गया। देन माने तभी came a growing roaring, growing roar, roar माने होता है गर्जन, तब उन्हें बढ़ती हुई गर्जन सुनाई दी। And an enormous cloud towered aft of the ship, and माने तब, इनोर्मस माने विशाल, क्लाउड माने बादल, टावर्ड माने होता मीनार की तरह, आफ्ट ऑफ द शिप माने होता शिप के पिछले भाग में एक विशाल बादल मीना, बादल मीनार की तरह आकर क्या हो गया, खड़ा हो गया। यानी उन्हें बढ़ती हुई गर्जन सुनाई दी और तब एक विशाल बादल उनके शिप के पिछले भाग में या शिप के पीछे एक मीनार की तरह आकर खड़ा हो गया। आगे लिखा हुआ है कि विद हॉरर, भय से, आई रियलाइज्ड, यहाँ पे ऑथर ये कह रहे हैं कि विद हॉरर, भय के साथ, आई रियलाइज्ड, मैंने महसूस किया दैट कि it was not a cloud, it was not a cloud, ये बादल नहीं है, but a wave like no other I had ever seen. But a wave, ये वेव है, लहर है, like no other, no other I had, no other यानी कि किसी अन्य वेव की तरह है नहीं, अन्य वेव की तरह नहीं, आई हैड एवर सीन यानी कि ये ऐसी वेव है जो मैंने कभी नहीं देखा। आई हैड सीन, एवर माने कभी भी देखना, नो अदर माने कभी, नो माने कभी नहीं, नो माने नहीं, एवर माने कभी, यानी ये एक ऐसी वेव है जो हमने कभी नहीं देखा था। आगे बोला it appeared perfectly vertical and almost twice the height of the other wave. It appeared perfectly vertical, ये पूर्णतया ऊर्ध्वाधर थी, ये पूर्णतया ऊर्ध्वाधर प्रतीत हो रही थी। एंड ऑलमोस्ट अधिकांश twice the height of the other waves, अन्य लहरों की कंपैरिजन में ये डबल हाइट की थी। इसकी हाइट जो थी डबल हाइट, जो हाइट थी वो डबल थी। With a frightful breaking crest, with a frightful माने होता है भयावह रूप से, ब्रेकिंग माने होता है टूटना, टूटने वाली थी, क्रेस्ट माने होता है चोटी, चोटी। जो क्रेस्ट जो उस जैसे देखा होगा जो जैसे लहरें जो ऊपर की ओर जाती हैं समुद्र में, जो ऊपर वाला भाग होता है सबसे उसे कहते हैं क्रस्ट। जो उसका जो लहर का जो चोटी थी वो भयावह रूप से ब्रेक टूटने वाली थी, टूटने वाली जैसा प्रतीत हो रही थी। क्लियर है यहाँ तक? आगे चलते हैं हम लोग अब, और आगे लिखा हुआ है the roar increased to a thunder as the stern moved up the face of the wave. The roar माने होता है जो गर्जन थी, जो गरज थी, इंक्रीज्ड माने बढ़ करके टू अ थंडर, थंडर गड़गड़ाहट में बदल गई। जो गर्जन थी, जो अभी तक गर्जन हो रही थी, वो बढ़ करके किसमें बदल गई बेटा? गड़गड़ाहट में बदल गई। एज माने जैसे ही the stern, stern moved up the face of the wave, जैसे ही जो स्टर्न था यानी कि जो शिप का जो पिछले वाला भाग था, जो उनका बोट थी, जो पिछला भाग था, moved up the face of the wave, यानी कि वेव के, वेव यानी लहर के, लहर से ऊपर उठ गया या लहर के चेहरे की तरफ हो गया। जब उनका जो बोट का पिछला भाग लहर के से ऊपर उठ गया, लहर के कारण ऊपर, यानी कि पिछला भाग जो था वो लहर से ऊपर की ओर उठ गया, पिछला भाग, पिछला भाग ऊपर उठ गया, निचला जो आगे वाला भाग था वो नीचे की ओर हो गया। ठीक है, जैसे ही उनका पिछला भाग है जो था लहर से ऊपर उठ गया, एंड फॉर अ मोमेंट, और फॉर अ मोमेंट माने होता है एक क्षण के लिए, I thought मैंने सोचा कि we might ride over it, मैंने ये सोचा कि मैं इसके ऊपर यात्रा कर सकता था, ये कर लूँगा, बट लेकिन then a tremendous explosion, tremendous माने होता है भयानक, ट्रेमेंडस माने क्या होता है भयानक, एक्सप्लोजन माने होता है धमाका, बट लेकिन देन माने तभी एक भयानक धमाका हुआ, एक भयानक धमाका हुआ जिसने सूक माने हिला दिया, द डेक माने होता है डेक को, जिसने डेक को क्या कर दिया बेटा, हिला दिया। A torrent of green and white water broke over the ship. A torrent माने होता है प्रचंड धारा या भयानक धारा, of green and white water, हरे और सफ़ेद कलर की पानी की प्रचंड या भयानक धारा जो थी, ब्रोक ओवर माने टूट पड़ी, द शिप माने होता है शिप पर, यानी कि उनके जो बोट है, जो उनका शिप है, वो ऊपर लहर गई और उनके ऊपर क्या हो गई, टूट पड़ी।
और यहाँ पे ये कह रहे हैं ऑथर ये बता रहे हैं कि my head smashed into the wheel, मेरा जो हेड है वो स्मैश्ड माने टकराया, इनटू द व्हील माने होता है पहिए पर। अरे यार व्हील तुम जाने नहीं समझे, देखा होगा तुमने शिप वगैरह नहीं, हैंडल जो लगा होता है हैंडल वो पहिए व्हील, व्हील तो होता है ना घुमाने के लिए, डायरेक्शन को चेंज करने के लिए, उसी में टकराया। एंड आई वाज अवेयर, और मुझे पता चला कि फ्लाइंग ओवर, ओवर बोर्ड, कि मैं नाव से बाहर उड़ रहा हूँ, फ्लाइंग कर रहा हूँ, तैर रहा हूँ। And sinking below the way waves, और वेव्स माने लहरों में, लहरों में क्या कर रहा हूँ, सिंकिंग डूब रहा हूँ, लहरों में मैं नीचे डूब रहा हूँ। और यहाँ पे ये बता रहे हैं कि I accepted my approaching death, लेखक कह रहे हैं कि I accepted my death, I accepted my approaching death, मैंने आई मैंने मैंने एक्सेप्टेड माने स्वीकार की, माई अप्रोचिंग माने मेरी आती हुई डेथ माने मौत को, मैंने अपनी आती हुई मौत को स्वीकार किया। And as I was losing consciousness I felt quite peacefully. And और एज जैसे ही आई वाज लूजिंग, चूंकि यहाँ पे एज का मतलब चूंकि आई वाज लूजिंग मानो खो रहा था, कॉन्शियसनेस मानो चेतना, मैं अपनी चेतना खो रहा था, यानी मैं धीरे धीरे बेहोश हो रहा था। तो आई फेल्ट क्वाइट, आई माने मैंने, फेल्ट मैंने महसूस किया, क्वाइट मैंने पूर्णतया, पीसफुल माने तो शांति, मैंने पूरी तरह से शांत महसूस किया। क्लियर है यहाँ पर? आगे चलते हैं अब हम लोग। तो ऐसा करते हैं आज की क्लास में बेटा हम लोग इतना ही रखेंगे, नहीं तो थोड़ा सा वीडियो लेंथी हो जाएगा। बाकी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो thank you for watching this video and take care, good bye everyone. हाँ, तो बात ये समझ ले बेटा कि क्वेश्चन आंसर और इसका एक्सप्लेनेशन वगैरह समझने के लिए चैप्टर को रीड करना मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जो कुछ बच्चे हम ये देखते हैं कि सीधे वो क्वेश्चन आंसर राइट कर लेते हैं और एक्सप्लेनेशन जो हमने सेंड किया वो पीडीएफ से उसको देख कर राइट कर लिया, लेकिन चैप्टर को रीड नहीं करते। बेटा जब तक आप चैप्टर को रीड नहीं करेंगे आपको समरी नहीं पता चलेगी, आपको समरी नहीं पता चलेगी, आपको क्वेश्चन आंसर आपको लर्न करने में और एक्सप्लेनेशन रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट वगैरह समझने में आपको टाइम लगेगा। ठीक है, गुड बाय एवरीवन।